हाँ जी देखिए प्रॉब्लम नंबर टू आपके बुक का। जब कभी भी देखो एचआरए हमारा क्या टॉपिक चल रहा था, house rent allowances section 10 sub section 13 A. इसके अंदर क्या था आपका, अगर विद फैमिली रहेगा, अपने घर में रहेगा और सैलरी का 10% से लेस पेमेंट करेगा तो उसके लिए फुल्ली टैक्सेबल है। इन अदर केसेस में हमें लोअर ऑफ, जो लोअर होगा उसको एग्जेम्प्ट करके बाकी का पोर्शन टैक्सेबल करना पड़ेगा। For example actual receive, number two rent paid minus 10% of SRB salary for retirement benefit, और 40% या 50% depend upon city, metro city में 50, अदर सिटी में 40। सैलरी का मतलब क्या है, सैलरी प्लस में डीए, डीए भी रिटायरमेंट बेनिफिट वाला, और प्लस में फिक्स परसेंटेज कमीशन। तो इसमें से जो भी लिस्ट होगा वो हमारा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। लेकिन इसमें जितने भी फैक्टर अगर चेंज होता रहा तो हमारा क्वेश्चन का हर पार्ट कैलकुलेशन अलग होता रहेगा। इस ऐसे क्वेश्चन में जब कभी फैक्टर चेंज हो तो आप थोड़ा सा टाइम कंज्यूम होगा, लेकिन एक बार पहले पूरे क्वेश्चन को समझ ले कहां कहां पे फैक्टर चेंज है। जैसे कि मैंने एक पूरा फैक्टर समझने के लिए क्या करा, मैंने एक लाइन ड्रॉ कर दिया और मैं स्टार्टिंग से लेके चलता हूं। इसमें सबसे पहले अप्रैल, अप्रैल के बाद मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जैन, फेब और लास्ट एक और मंथ ले लेते हैं, ये ले लेते हैं मार्च। ठीक है, मैंने 12 मंथ के 12 मंथ एक लाइन पे प्लॉट कर लिया, जिससे हमें आसानी हो जाएगा कहाँ पे क्या काम हो रहा है। इसको आराम से एक एक करके पॉइंट देखते हैं। कहता है R is employ with X Y Z limited, यानी कोई प्राइवेट कंपनी में काम करता है। On basic salary 5000 per month, इसकी 5000 रुपए सालाना सैलरी, मंथली सैलरी है। He also entitled dearness allowance 100%, और कहता है डियरनेस अलाउंस कितना है इसका 100, यानी 5000 सैलरी तो 5000 डीए।
Of basic salary 50% include as per terms of employment. As a term of employment का मतलब रिटायरमेंट बेनिफिट वाला है, तो 50% आपका retirement. The company given HRA 3000 per month. Company ने डिसाइड किया कि भाई इसको रहने के लिए थोड़े पैसे दे दिए जाए और वो पैसा अपने एम्प्लॉय को 3000 हर महीने के हिसाब से देता है per month, which was increase 3500 एक एक दो हजार अठारह। कहता है कि एक एक दो हजार अठारह में इसको 3000 नहीं मिलता था एचआरए, इसको कितना मिला करता था 3500। तो एक एक दो हजार अठारह की अगर मैं बात करूँ तो मैं जैन की बात कर रहा हूँ, यहाँ पे आ जाता हूँ मैं। यहाँ पे उसका, यहाँ पे हुआ क्या है बताना जरा,
तीन हजार से बढ़ के
एचआरए में इंक्रीमेंट लगा है और
पैंतीस सौ
3500। इसका मतलब ध्यान से देखना, इसका मतलब यहाँ पे एचआरए था 3000। सिंपल वर्ड में यही कहना चाहता है ये, और कुछ भी नहीं है एक्स्ट्रा इसमें। आगे पढ़ते हैं कंटिन्यू में। कंटिन्यू में कहता है he got an increment 500 in basic salary. कहता है कि सैलरी भी बढ़ेगी, तो सैलरी एक दो से बढ़ा रहा है लेकिन, तो इसका मतलब यहाँ पे इसका सैलरी कितने होने वाला है, तो इसका मतलब यहाँ पे सैलरी 5000, ठीक है, इंक्रीमेंट हो गया। पहले हो सकता है ऐसा पॉसिबल है बिल्कुल, पहले कुछ टाइम पे लगा था कुछ और सैलरी, साल के बीच में बढ़ गया। कहता है अप्रैल टू मई nil stay with parents. कहता है कि अप्रैल टू मई ये कोई भी रेंट नहीं पेड करता। आगे मैं कंटिन्यू पढ़ देता हूं। एक, अ, दो दो हजार अठारह rent paid by him during the previous year 2017-18 as under. अप्रैल से मई तक कोई किराया नहीं दे रहा क्योंकि अपने फैमिली के साथ रहते हैं, तो यानी अप्रैल से लेके मई तक ये वाला पोर्शन, ये पूरा, ये फैमिली के साथ है, तो यहाँ पे कोई किराया पेमेंट नहीं कर रहा। इसके बाद आगे चलते हैं। कहता है जून से अक्टूबर 3000 अकोमोडेशन गाजियाबाद। गाजियाबाद क्या मेट्रो सिटी में है? नहीं है, 40%। तो अप्रैल, अ, अप्रैल से मई तो खुद रहता है, जून से अक्टूबर, जून से अक्टूबर की बात करूँ मैं तो मई में तो चला गया, जून, जून जुलाई भी आ जाएगा, अगस्त भी आ जाएगा, सितंबर भी आ जाएगा, अक्टूबर, यहाँ तक अक्टूबर पूरा या 1 अक्टूबर? क्वेश्चन में 1 अक्टूबर बोला हुआ है, सिर्फ अक्टूबर बोला है तो एंड ऑफ द मंथ, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक ये रहता है रेंट पे, लेकिन रेंट पे कहां पे? गाजियाबाद, गाजियाबाद में रहता है और वहां पे कुछ किराया जरूर पेड कर रहा होगा, तीन हजार रुपए पर मंथ रेंट देता है। चलिए ठीक है। इसके बाद पॉइंट नंबर थ्री कहता है कि नवंबर से लेके मार्च तक चार हजार per month accommodation in Delhi. बोलता है कि भाई गाजियाबाद से वो शिफ्ट कर गया, कहां आ गया नवंबर के बाद दिल्ली में, और चार हजार किराया देता है। तो नवंबर से यानी नवंबर मंथ से लेके कब तक? मार्च तक, मार्च तक कहां पे है ये, और रेंट कितना दे रहा है? फोर थाउजेंड पर मंथ। चलिए इसके बाद आगे क्या कहता है कंटिन्यू में, कंप्यूट आपका gross salary for assessment year, gross salary बताना है। अब जितने कंपोनेंट्स अलग होंगे उसको कंपोनेंट्स को मैं अलग-अलग करता जाऊंगा। देखो सबसे पहला कंपोनेंट्स फैक्टर अफेक्टेड यहां तक हुआ है, तो यहां के लिए मैं अलग कैलकुलेशन करूंगा। Point number one, April to May. इसके बाद जून की बात करते हैं। जून में फैक्टर यहां से चेंज हुआ है, बीच में कोई फैक्टर चेंज नहीं हो रहा, कोई फैक्टर चेंज नहीं हो रहा यहां तक। इसको सेकंड कैलकुलेशन का नाम दूंगा मैं, फर्स्ट कैलकुलेशन वहां, सेकंड यहां तक, यहां तक रहेगा। इसके बाद नवंबर के बाद दिसंबर, जनवरी, यानी जनवरी में एक फैक्टर फिर चेंज हो गया है यहां से यहां तक, यानी दो दो फैक्टर यहां पे इंपैक्ट है, एक तो रेंट भी और जैन के बाद हमारा, तो जैन तो एक तारीख से ही बढ़ गया ना हमारा एचआरए, तो सोचो एक तारीख से बढ़ा, कब बढ़ा बताना। तो मैं कहां से कहां तक फैक्टर लूंगा, दिसंबर, दिसंबर ओनली। नवंबर और दिसंबर कितने महीने हो गए? नवंबर दिसंबर एक महीने, टू मंथ। चलो two month, working note number three, मैं मंथ भी लिख देता हूं। अप्रैल से मई कितने महीने? टू मंथ का अलग कैलकुलेशन। जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर कितने महीने बताओ? एक, दो, तीन, चार, पांच, फाइव मंथ के लिए अलग कैलकुलेशन। ध्यान से देखो आप बोर्ड पे, कैलकुलेशन भी हम इसको बांट देते हैं जिससे आसानी हो जाए। दिसंबर के बाद जैन, एक और यहां आ गया, दिसंबर में था, जैन में फिर मेरा चेंज हो गया फैक्टर, यानी दिसंबर खत्म कर दो, जैन जैन का एक फैक्टर आ जाएगा, और फिर फेब में भी चेंज हो गया, तो ये कितने महीने के लिए होगा?
एक महीने के लिए, वन मंथ। फेब में कब चेंज हुआ है सैलरी इसका? फर्स्ट फेब को। और नवंबर से दिसंबर में था ना हमारा, ये जो मैंने चेंज किया है नवंबर एंड दिसंबर, एचआरए कब बढ़ा था इसका? एचआरए बढ़ा था क्वेश्चन में एक एक को। तो भाई नवंबर में ठीक है और दिसंबर में भी कोई फैक्टर चेंजेस हमारा है नहीं, तो फिर चलो ये वन मंथ का कैलकुलेशन एक अलग हो गया, कैलकुलेशन नंबर चार। इसके बाद फेब मंथ की बात करते हैं। फेब मंथ में क्या चेंज हो गया? एक और चेंज हो गया। और फेब से लेके मार्च ये कितने महीने हो गए? टू मंथ हो गया। कैलकुलेशन नंबर पांच, तो इसको पांच भागों में बांट दिया मैंने। तो पांच भागों में बांट के पांच बार कैलकुलेशन अलग अलग सिचुएशन निकाल के हमारा आंसर बड़ा इजीली आ जाएगा।
सर एच आर ए तीन महीने कैलकुलेट होगी ना।
कहां पे
एच आर ए जनवरी जो चेंज हुआ है।
जैन में चेंज हुआ है? कहां
जनवरी जो एच आर ए चेंज हुआ है पैंतीस हज़ार।
देखते जाओ, अभी मैं करता हूं ना, फिर आपको क्लियर हो जाएगा एक बार।
वो इसके लिए ले रहे हैं क्योंकि आगे चल के
अप्रैल से मई तक कैलकुलेशन नंबर वन। चलिए मैं आपके लिए कैलकुलेशन और आसान कर देता हूं। कितने कैलकुलेशन हो गए? पांच। एक, दो, तीन, चार, पांचवा यहां कर देंगे, ठीक है। अब चलिए फर्स्ट कैलकुलेशन कहां से कहां तक लेना है? अप्रैल टू, ध्यान से बोर्ड पे देखना, टू मई, और दो महीने का फर्स्ट पार्ट, ठीक है। दो महीने में क्या था? अपने फैमिली के साथ रहता था, जो एचआरए मिलेगा सब पे टैक्स देना पड़ेगा, यही है कॉन्सेप्ट। तो यहाँ पे टैक्सेबल एचआरए निकाल लेता हूं मैं, तीन हजार मल्टीप्लाई, किसी को इसमें कोई प्रॉब्लम? सैलरी तो मैं एक बार निकाल लूंगा, सैलरी में कोई दिक्कत नहीं है, बेसिक सैलरी तो मैं कैलकुलेट कर लूंगा। अब ये दूसरा कितने महीने के लिए? पांच मंथ के लिए। कब से कब तक? जून से अक्टूबर, अक्टूबर दिख रहा है ना ये। अब जून से अक्टूबर के अंदर सबसे पहले यहां पे तो भाई वो रेंट पे रहता है, तो हम तीन कंडीशन लगा देते हैं। Actual receive, now actual receive will be कितना एच आर ए तीन हजार है, बढ़ा तो वहां पे जाके, तो तीन हजार इंटू में पांच, पंद्रह हजार। उसके बाद रेंट पेड कितना, तीन हजार ही पेड कर रहा है, Minus ten percent, sorry minus ten percent of SRB. चलो एसआरबी निकाल लेते हैं यहाँ पे। एसआरबी सिर्फ इसके लिए निकाल रहा हूँ मैं, एसआरबी सैलरी हो गया इसका तीन हजार बेसिक, बेसिक सैलरी पाँच है, अच्छा पांच पच्चीस हजार। डीए कितना ले, हंड्रेड परसेंट का फिफ्टी परसेंट यानी बारह हजार। एनी कमीशन नहीं, तो पच्चीस बारह सैंतीस हजार। चलो इसका टेन परसेंट सैंतीस सौ माइनस कर दो पंद्रह हजार में से क्या आ गया, ग्यारह हजार दो सौ पचास। थर्ड पॉइंट फिफ्टी परसेंट और फोर्टी परसेंट डिपेंड अपॉन सिटी, रह कहां रहा है, गाजियाबाद। फोर्टी परसेंट किसका, एसआरबी का, तो फोर्टी परसेंट निकाल लो सैंतीस हजार पांच सौ का। चलिए निकालें फटाफट, पंद्रह एग्जैक्ट। चलिए एग्जेम्पशन क्या मिलेगा यहाँ पे, तीन पॉइंट में से लोअर होगा वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा, तो यहाँ पे एग्जेम्पशन क्या मिलने वाला है, ये एग्जेम्पशन मैं इसको अलग से लिख देता हूँ एग्जेम्पशन, बाकी इनमें से कोई एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। चलिए तीसरे कैलकुलेशन के लिए हम डिसाइड करते हैं कहां से कहां तक लें। हम दो महीने का लेने वाले हैं, नवंबर और नवंबर टू दिसंबर, और दो महीने का क्योंकि रेंट पे स्टिल अभी तक रेंट पे ही रह रहा है, तो फिर से एक्चुअल रिसीव सैलरी क्या बढ़ गया यहाँ पे, नहीं बाद में बढ़ता है, तो सैलरी एक्चुअल रिसीव एचआरए भी बाद में बढ़ता है, तो एचआरए हो जाएगा सिक्स थाउजेंड। इसके बाद रेंट पेड एट थाउजेंड क्योंकि वो चेंज कर दिया उसने जगह, माइनस एसआरबी, यहाँ पे एसआरबी अलग निकालते हैं, यहाँ के लिए एसआरबी अलग, एसआरबी, एसआरबी रिटायरमेंट बेनिफिट के लिए सैलरी, बेसिक सैलरी दो महीने का, डीए टोटल पंद्रह हजार का दस परसेंट क्या आ गया पैंसठ सौ। कहां पे रह रहा है भाई ये, दिल्ली में, कितने परसेंट, तो पंद्रह हजार का fifty percent seven five double zero. यहां पे कौन सा आ गया, एक्चुअल रिसीव। ठीक है, चलो अब इसमें देखते हैं, नवंबर से दिसंबर हो गया, अब सिर्फ किसका, जैन, जैन टू फेब ले या सिर्फ जैन, जैन का लेते हैं। जैन में सैलरी, सैलरी इंक्रीमेंट फेब में हुआ है, एचआरए चेंज हो गया जैन में शायद, है ना, तो एक्चुअल रिसीव पैंतीस सौ। चलो रेंट पे, रेंट पेड कितना है अभी, कहाँ रह रहा है वो? दिल्ली में रह रहा है तो चार हजार माइनस में टेन परसेंट एसआरबी, एसआरबी निकाल लेते हैं। बेसिक सैलरी बढ़ गया क्या जैन में? नहीं बढ़ा, पांच हजार। डीए पच्चीस सौ सेवेंटी यानी माइनस सात सौ पचास, माइनस करके क्या आ गया? और दिल्ली है फिफ्टी परसेंट, पिछहत्तर सौ का फिफ्टी परसेंट सैंतीस सौ पचास। यहां पे एग्जिम्पशन कौन सा लग रहा है? बत्तीस पचास। चलिए इसके बाद लास्ट केस में देख लेते हैं। लास्ट केस में एक्चुअल रिसीव एचआरए बढ़ गया जैन में, जैन से बढ़ना स्टार्ट हो गया, तो एक्चुअल रिसीव जैन और फेब के लिए देखेंगे। एक्चुअल रिसीव ये देखें सेवन थाउजेंड समझ में आया, एक्चुअल रिसीव कैसे है सेवन थाउजेंड। इसके बाद एक्चुअल रिसीव सेवन थाउजेंड के बाद हम क्या लेते हैं, रेंट पेड। रेंट कहां रह रहा है? दिल्ली में, यानी दो महीने के लिए माइनस में। सैलरी चेंज हो गया, जैन से फेब में जाते जाते एचआरए तो नहीं, फेब से मार्च का कर रहे हैं हम, ये मैं लिख भी देता हूं, फेब से मार्च, यहां सैलरी चेंज हो गया इसलिए चेंज किया, तो एसआरबी बेसिक सैलरी ग्यारह हजार दो महीने का, और डीए पचपन सौ रुपए, सोलह हजार माइनस सोलह सौ पचास, माइनस करें क्या आ गया छह हजार तीन सौ पचास। और रह दिल्ली में रहे तो सोलह हजार पांच सौ का बताएं आठ हजार दो सौ पचास, लोअर छह हजार तीन सौ पचास। ठीक है, ये मैंने जो रेड मार्कर से सर्कल कर दिया ये एग्जेम्पशन वाले हैं। ठीक है, अब मैं सिंपल तरीके से बेसिक सैलरी वगैरह निकाल लेता हूं और इसको ये एग्जेम्पशन मिलेगा, टैक्सेबल है, ये टैक्सेबल है। चलिए यहां कर देते हैं बेसिक सैलरी। बेसिक सैलरी मिलेगा उसे यहां से लेके यहां तक दस महीने, दस महीने तो पांच हजार, पांच हजार मल्टीप्लाई टेन पचास हजार, और प्लस पचपन सौ कितने महीने, दो महीने, कर दो इसको सॉल्व, पचास और ग्यारह sixty one thousand. DA hundred percent है, सिक्सटी वन थाउजेंड। डीए के बाद एचआरए कितना मिला ये देखते हैं। यहां से लेके यहां तक तीन तीन हजार मिलता रहा, यानी कितने महीने, जैन से पहले दिसंबर तक नौ महीने तक, नाइन मंथ तक थ्री थाउजेंड थ्री थाउजेंड, और बाकी के तीन महीने जैन फेब मार्च पैंतीस सौ पैंतीस सौ कितने हो गए ये बताना, कितने टोटल? सैंतीस पांच सौ, सैंतीस हजार पांच सौ लेस एग्जेम्प्ट जोड़ देते हैं, ग्यारह दो सौ प्लस छह हजार प्लस बत्तीस पचास और प्लस तिरसठ पचास, कितने आ गए? छब्बीस, क्या बोल रहे हो? छब्बीस, छब्बीस, आगे तो बोलो,
होगा भाई। यार ऐसे
आठ सौ पचास।
देखा सही बताया।
अब माइनस कर लो,
दस छः सौ पचास।
दस छह सौ टोटल प्लस कर लेते हैं, जीटीएस आ गया, प्लस करें एक बत्तीस छह सौ पचास, ये हो गया हमारा ग्रॉस सैलरी। तो एक लाख बत्तीस हजार छह सौ पचास सैलरी। तो देखो इसके अंदर मेन क्या था, हमें फैक्टर को अलग करना था। और ये सोचोगे ना आप, कई बच्चे सोचते हैं जैन से फेब दो महीने अलग, ओरली में गड़बड़ करोगे कहीं ना कहीं। तो इससे अच्छा है कि मैं एक टाइम लाइन ड्रॉ कर लूं, उसके ऊपर टाइम लिख लूं और अच्छे से उस टाइम को फैक्टर करके सॉल्व कर लूं। तो बाकी ये तो सबसे ज्यादा फैक्टर चेंज वाला था, दो फैक्टर हो गया, एक फैक्टर हो गया चेंज, वो अब इजीली हो जाएगा आपका। नोट करिए इसको, नोट करना है इसको।
क्यों नहीं करना सर? करना है।